दोस्तों, समर आ चुका है, ये धूप काले का मौसम बड़ा ही डेंजरस होता है Kidney stones के लिए। उसके ऊपर अगर आप पानी कम पिएंगे तो बॉडी डिहाइड्रेटेड, पानी कम यानी Kidney stones जमना शुरू हो जाते हैं। ये स्टोन्स है क्या और ये जमते क्यों हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं Dr. Shoeb Khan, consultant nephrologist, transplant physician, Care Hospital, Banjara Hills. दोस्तों, समर आ चुका है, ये धूप काले का मौसम बड़ा ही डेंजरस होता है Kidney stones के लिए, क्योंकि summer first of all day long रहता है, उसके ऊपर गर्मी रहती है, पसीना निकलते रहता है। देयर इज़ हाई चांस कि आप डिहाइड्रेशन में चले जाते हैं। उसके ऊपर अगर आप पानी कम पिएंगे तो बॉडी डिहाइड्रेटेड, पानी कम यानी Kidney stones जमना शुरू हो जाते हैं। ये स्टोन्स है क्या और ये जमते क्यों हैं? ये स्टोन्स के types most commonly calcium stones, uric acid stones होते हैं। अदर स्टोन्स भी हैं जैसा कि ऑक्सलेट स्टोन्स, स्ट्रूवाइट स्टोन्स और दूसरे टाइप के स्टोन्स जो इन्फेक्शंस में आते हैं, स्टैगहॉर्न कैलकुलाई कहते हैं, ये भी रह सकते हैं। बट ये सब स्टोन्स बनने का मेन रीजन आपकी डाइटरी हैबिट्स से हटके पानी पीने की हैबिट से ताल्लुक़ रखते हैं। दिस इज समथिंग जो हम सब कुछ कर सकते हैं। एक ये है कि अगर आप पानी ज़्यादा पिएंगे तो स्टोन ऑटोमेटिकली जमने वाला नहीं है और डिहाइड्रेशन में स्टोन्स बनते हैं। आप डिहाइड्रेशन को दूर करेंगे तो स्टोन भी दूर हो जाएगा आपके। जस्ट समझाने के लिए एक मिसाल मैं जो पेशेंट्स को देता हूं, आज आप सबको सुनाऊंगा कि एक अगर ग्लास है और उसमें अगर हम लोग एक चमचा नमक डालें और उसको मिक्स करेंगे तो होता क्या है, वो पूरा पानी का पानी दिखता, नमक पूरी घुल जाती, उसमें डिसॉल्व हो जाती। इसी तरह यूरिन जो किडनी बनाता है, इसमें कई चीज़ें किडनी डिसॉल्व करता है, कैल्शियम, सोडियम और जो है यूरिक एसिड और क्रिएटिनिन, यूरिया, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सब कुछ मिनरल्स और एलिमेंट्स किडनी यूरिन में डिसॉल्व करके यूरिन से निकलता है। अगर यूरिन को ड्राई हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपको सॉल्ट्स और मिनरल्स दिखेंगे। And now the second situation में आएंगे हम कि वही एक ग्लास पानी है और उसमें आप 15-20 चमचे नमक डाल दिए। अब उसको चमचे से मिलाओ या ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करो या ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड करो और उसके बाद देखो होने क्या वाला है, सॉल्ट नीचे जमा होने वाला है। ये सॉल्ट जमा क्यों हो रहा? इसका मतलब कि एक्सेस जो है गंदगी आ गई, वन जो अपने डाइट से ताल्लुक़ रखता है। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसके तरफ मैं आप सबकी तवज्जो लेके जाना चाह रहा हूं कि पानी का कंटेंट भी कम है। अगर हम यही एक ग्लास जिसमें 15 चमचे नमक है, इसको हम लोग एक बड़े जग में तब्दील कर दें और वही 15 चमचे नमक को वही घुला दें तो घुल जाता, अगेन सिर्फ पानी दिखता है।
तो ये स्टोन का भी यही राज है। अगर आप पानी कम पिएंगे तो ऑटोमेटिकली ये कंटेंट्स, ये कैल्शियम, ये यूरिक एसिड, ये ऑक्सलेट्स किडनी में, यूरेटर में, ब्लैडर में जमा होना शुरू होते हैं और स्टोन का शक्ल लेते हैं। अगर आप पानी ज़्यादा पिएंगे, वही छोटी ग्लास को टम्बलर में बदल देंगे, पानी ज़्यादा कंटेंट की वजह से ये स्टोन्स घुलते चले जाते हैं। जिसको स्टोन्स है वो स्टोन्स चले जाएंगे अगर आप पानी ज़्यादा पिएंगे, और जिसको स्टोन्स नहीं है, स्टोन्स आने का चांस बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि समर में हर कोई एटलीस्ट तीन से चार लीटर पानी तो पिए, और जिसको स्टोन्स है आई थिंक फाइव लीटर्स पानी पीना बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर से रमज़ान शरीफ की आमद है, बिलखुसूस इफ्तार से लेके सहरी तक कैसा भी आप इतना पानी तो पी लिया करें, आपके Kidney stones का चांस कम हो जाएगा, अननेसेसरी प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। और हो सका तो डाइट में भी चेंजेस करिए। फॉर एग्जाम्पल कि कैल्शियम की डाइट और यूरिक एसिड की डाइट कम करने की कोशिश, ऑक्सलेट वाली डाइट कम करने की कोशिश करें।